नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है, स्वागत है आपका study iq education platform में। आज हम इस सीरीज में चर्चा करने जा रहे हैं narcotics drug and psychotropic substances act की। काफ़ी लंबे समय से आप सुन रहे हैं आर्यन खान केस के बाद ये फिर से न्यूज़ में, इससे पहले भी ये रिया चक्रवर्ती के केस में न्यूज़ में था। ये एक्ट एक इंपॉर्टेंट एक्ट है समझने के लिए, ये काफ़ी लेट लाया गया था, 1985 में इसको हम लाए थे। तो जानेंगे एग्जैक्टली क्या ये एक्ट कहता है और कौन कौन से यहाँ पे इम्यूनिटीज़ मिलती हैं, किस किस तरह से पनिशमेंट्स हैं और कैसे यहाँ पे जो ऑफेंसेज हैं वो बेलेबल है या नॉन बेलेबल है डिसाइड किए जाते हैं। साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि लेजिस्लेटिव इंटेंट क्या थी, कि किस तरह से हमारी सरकार जो है वो चाहती है कि जो जितने भी साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेज हैं उनका जो सेल परचेज है, उनका कंजप्शन है उसको कम किया जाए। एक चर्चा बार बार ये भी उठती है कि क्या डीक्रिमिनलाइजेशन हो जाना चाहिए ऐसे एक्टिविटीज़ का, मतलब अगर कोई कंजम कंज्यूम कर रहा है तो उसको डीक्रिमिनलाइज करके रिहेबिलिटेशन पे फोकस करना चाहिए। तो फिर यहाँ पे हम इस क्लास में भी चर्चा करेंगे कि क्या एग्जैक्टली गवर्नमेंट की स्ट्रैटेजी या एडमिनिस्ट्रेशन की स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। अब जैसे कि आप एनडीपीएस एक्ट की बात करें तो इसको एनैक्ट इसलिए किया गया था कि एक ऑब्जेक्टिव जो है वो ये ऑब्जेक्टिव रहे दिमाग में कि स्ट्रिंजेंट प्रोविजंस होने चाहिए, साथ ही साथ नारकोटिक कंट्रोल करने के लिए एक लॉ हमारे पास होना नेसेसरी है। तो 1985 में इस लॉ को हम लेके आए थे। तो पूरा सब कुछ विषय में चर्चा करेंगे, जुड़े रहिए। राजस्थान जुडिशरी कोर्सेज जो हैं वो अवेलेबल हैं, इसके अलावा बाकी जुडिशियल एग्जाम्स के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, ये सब आप हमारे यहाँ से परचेज कर सकते हैं। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं at the rate Kapil live पे, यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। At the rate Kapil Sikka Twitter handle पे भी फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले समझने की कोशिश कोशिश करते हैं कि डेफिनेशन क्या है, क्या चीज़ नारकोटिक्स ड्रग का पार्ट बनती है। देखो, कोको लीफ है, कैनबिस है, जिसे हम भी कहते हैं opium, poppy straw, derivatives, concentrates यानी सिंथेटिक ड्रग्स जो हैं या इनसे बने हुए कुछ भी सब्सटेंसेस हैं या कुछ और सब्सटेंसेस हैं जिनसे सरकार समय समय पे सेंट्रल गवर्नमेंट एक ऑफिशियल गैजेट के द्वारा डिक्लेयर कर देती है कि नारकोटिक्स की कैटेगरी में आते हैं। साथ ही साथ देखें कुछ साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस हैं, जैसे इसमें नेचुरल और सिंथेटिक सब्सटेंसेस हो सकते हैं जो समय समय पे एनडीपीएस एक्ट के पीछे एक शेड्यूल लगा हुआ है उसमें ऐड कर दिया जाता है। तो ऐसे जो भी नाम वहां पे आपको मिलते हैं वो सब नारकोटिक्स ड्रग या साइकोट्रॉपिक सब्सटेंसेस में ड्रग्स माने जाते हैं। अब ऑफेंसेस बेसिकली क्या क्या हैं, देखो ऑफेंसेस के केस में किन किन केस में ऑफेंस कैलकुलेट किया जाएगा। सबसे पहली बात है, अगर कोई पर्सन पजेस कर रहा है तो भी पनिशमेंट है, परचेस कर रहा है पनिशमेंट है, सेल कर रहा है, ट्रांसपोर्ट कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है, यानी ना सिर्फ ना सिर्फ पोजेशन और ना सिर्फ कंजम्पशन, बीच की जो पूरी चेन है अगर वो उसमें भी कहीं इन्वॉल्व है तब भी उसको इस एक्ट में बुक किया जाता है, पनिश किया जाता है। अब आप देखेंगे कि कुछ एग्जेम्पशंस हैं, बिल्कुल एग्जेम्पशंस हैं। अगर आप साइंटिफिक मेडिसिनल पर्पस के लिए इन ड्रग्स को यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे एग्जेम्पशन मिलता है। जैसे हम पोपी की बात करें, पोपी जो स्ट्रॉ होता है उसको मेडिसिनल पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है, तो वहाँ पे ऐसा कोई भी कंजप्शन है जो जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ साइंटिफिक मेडिसिनल पर्पस है या फिर जो यूसेज है वो इन पर्पस के लिए है, तो वहाँ पे इसका कंप्लीट एग्जेम्पशन मिलता है। अब बात आ जाती है कि कैसे आपको एग्जेम्पशन मिलेगा, तो आपको उसके लिए एक ऑथराइजेशन परमिशन लेना पड़ेगा और उसके बाद आप उसको जो है साइंटिफिक पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि क्वांटम ऑफ पनिशमेंट क्या होनी चाहिए। देखो ये डिपेंड करता है कि कितना अल्टीमेटली आपके पास या फिर किसी के भी पोजीशन में ड्रग्स मिला है। तो ये इंक्रीमेंटल पनिशमेंट की बात करता है, एक ऐसा एक्ट है जो डिपेंड करता है कि ग्रेविटी ऑफ क्राइम क्या है, सब्सटेंसेस का कितना यहाँ पे क्वांटिटी क्वांटम है उस पर डिपेंड करेगा कि कितनी पनिशमेंट दी जानी चाहिए। बार बार आर्यन खान के केस में कहा जा रहा है कि स्मॉल क्वांटिटी है, स्मॉल क्वांटिटी है तो छोड़ देना चाहिए, ऐसा नहीं है। देखो यहाँ पे भी किसी भी तरह का कंजम्पशन अगर है इवन if वो स्मॉल क्वांटिटी में तो वो भी अल्टीमेटली हार्मफुल है। तो यहाँ जानेंगे एग्जैक्टली कि किस क्वांटिटी में क्या स्मॉल में कैलकुलेट किया जाएगा, क्या कमर्शियल में कैलकुलेट किया जाएगा। तो जो भी क्वांटिटी मिलेगी ना उसके अकॉर्डिंग जो पनिशमेंट है कोर्ट डिसाइड करता है। स्मॉल क्वांटिटी मतलब ऐसी कोई भी क्वांटिटी जो सरकार डिफाइन करती है, अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग डेफिनेशन है। अब ये वेरी करती है अलग अलग केसेस में। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है कि किसको हम स्मॉल क्वांटिटी मानेंगे और किसको हम कमर्शियल क्वांटिटी मानेंगे। जैसे एक एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, कोकेन है, दो ग्राम कोकेन किसी के पास निकलती है, दो ग्राम से कम है तो वो स्मॉल क्वांटिटी मानी जाएगी। अगर 100 ग्राम तक कोकेन मिलती है, 100 ग्राम की कोकेन है, मतलब दो और 100 के बीच में या उससे ज़्यादा है, तो फिर यहाँ पे आपको उसको कमर्शियल क्वांटिटी मानना पड़ेगा। एमडीएमए के केस में 0.5 ग्राम है, देन 10 ग्राम है। चरस कैनेबिस के केस में 100 ग्राम और 1 केजी, ये कमर्शियल क्वांटिटीज में आती है। अब देखो सबसे बड़ी बात ये हो जाती है कि ये क्वांटिटीज जो हैं इसके अकॉर्डिंग आप पनिशमेंट डिफाइन करते हैं। तो पनिशमेंट भी इसी तरह से होगी कि जितनी क्वांटिटी उतनी ज़्यादा स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट। स्मॉल क्वांटिटी में मिला है तो स्मॉल पनिशमेंट होगी, लार्ज क्वांटिटी में मिला है तो फिर आप उसको बोलेंगे लार्ज क्वांटिटी है। देखो कई बार ऐसा होता है दो ग्राम से कम के केस में यहाँ पे जो है वो छोड़ भी दिया जा सकता है कि अरे दो ग्राम से कम है तो ये तो ऐसी क्वांटिटी है जो आप कैलकुलेट भी नहीं करेंगे। तो मतलब आप समझिए कि दो से सौ ग्राम है तो फिर वो स्मॉल क्वांटिटी हो जाएगी, सौ से ऊपर है तो फिर वो कमर्शियल क्वांटिटी हो जाएगी। तो ये इस तरह से इसको डिफाइन किया जाता है। अब यहाँ पे बात यह आ जाती है कि पनिशमेंट अकॉर्डिंगली जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ दी जाएगी कि पोजेशन किया है, परचेज सेल किया है स्मॉल क्वांटिटी का, तो उसके लिए रिगरस इंप्रिजनमेंट है एक साल तक की, दस हज़ार तक का फाइन है। कमर्शियल क्वांटिटी के केस में लगभग 10 से 20 साल तक की पनिशमेंट है और 2 लाख रुपए का फाइन है। अच्छा, जैसे जैसे आप या कोई भी पर्सन इसमें बार बार इन्वॉल्व होता है, बार बार अगर वो कन्विक्ट होता जाता है तो पनिशमेंट भी एनहेंस्ड होती है कि फर्स्ट टाइमर है तो कि आधी पनिशमेंट, अगर दोबारा से ऑफेंस को रिपीट किया है तो ज़्यादा पनिशमेंट कन्विक्शन उसके अकॉर्डिंग पनिशमेंट डिसाइड करता है। अब यहाँ पे देखो जजेस के पास एक और एनडीपीएस एक्ट पावर देता है, उनको एम्पावर करता है कि आप दो लाख से ऊपर का भी फाइन लगा सकते हैं। आपको रीजन देना होगा कि क्यों आप इतना ज़्यादा फाइन लगा रहे हैं। देखो ड्रग्स का जो प्रॉब्लम है, कई बार ये चर्चा की जाती है कि क्या सिर्फ ये एनडीपीएस एक्ट से कर्टेल किया जा सकता है। मतलब अगर आप ड्रग्स के यूजेस यूसेज का क्रिमिनलाइजेशन कर दें, आप ये कहें कि जो पर्सन ड्रग्स को यूज़ करते हैं उनको क्रिमिनल माना जाएगा, जेल में डाल दिया जाएगा, तो क्या ये समस्या का समाधान है? बिल्कुल नहीं। तो इसलिए कई बार एक चर्चा भी आती है कि कंजप्शन को आप डिक्रिमिनलाइज कर सकते हैं अगर हाँ स्मॉल क्वांटिटी में मिला है तो, स्मॉल से कम क्वांटिटी में है, स्मॉल क्वांटिटी में अगर ड्रग्स मिला है तो आप उसको डिक्रिमिनलाइज करिए और आप ज़्यादा फोकस करिए रिहैब्स पे। अगर हम पंजाब गवर्नमेंट की बात करें तो पंजाब गवर्नमेंट अपने बजट का काफ़ी बड़ा हिस्सा रिहैब पे, यहाँ पे रिहैब्स पे खर्च करती है। तो ऐसी सब चीज़ें ज़रूरी हैं। लेकिन देखिए इंडिया की जो सोसाइटी आप देख रहे हैं कि इंडिया गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रिसेंट के कंजक्शन में है, तो इंडिया में इस तरह के जो बॉर्डर एरियाज़ हैं या बॉर्डर पे जो ड्रग ट्रेड है वो काफ़ी ज़्यादा हाई रहता है। तो इंडिया को दोनों ही यहाँ पे एवेन्यूज़ को एक्सप्लोर करना पड़ेगा, दोनों ही ऑप्शन को एक्सप्लोर करना पड़ेगा कि आपको क्रिमिनलाइज करना पड़ेगा उन लोगों को जो सप्लाई चेन का पार्ट है। लेकिन अगर कोई ऐसा पर्सन वो स्मॉल क्वांटिटी में कंज्यूम करता पाया जाता है तो कोशिश ये की जाए कि उसको रिहैब में डालो और रिहैबिलिटेशन जो है वो नेसेसरी है। तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि कंजप्शन जो है वो उसके अकॉर्डिंग ही आप यहाँ पे डिसाइड करते हैं कि कितनी पनिशमेंट है। अच्छा, एक बात है कि क्या सज़ा माफ़ी मिल जाएगी अगर किसी पर्सन को पकड़ा गया है, उसकी सज़ा का कम्यूटेशन सस्पेंशन हो पाएगा? तो यहाँ पे है कि उसकी सज़ा का एनडीपीएस एक्ट में कम्यूटेशन सस्पेंशन नहीं हो पाएगा। इसको बहुत सीरियस नेचर ऑफ ऑफेंस माना जाता है। देखो सज़ा ज़रूर कम है लेकिन बहुत सीरियस नेचर ऑफ ऑफेंस माना जाता है सेल्फ कंजम्पशन के लिए, और कमर्शियल केस में तो काफ़ी ज़्यादा सीरियस है, दस से बीस साल की आपको सज़ा है। तो ये इसलिए कहा जाता है कि इस तरह के एक्ट्स में आप कम्यूटेशन को अलाउ नहीं करें। दूसरी बात ये पूछा जाता है कि कैसे प्रूव करें, मोटिव क्या है। तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि बर्डन ऑफ प्रूफ है वो एक्यूज्ड पे है, उस पर डाल दिया जाता है कि प्रोसिक्यूट, अगर प्रोसिक्यूट करना ऑफेंस को तो एक्यूज्ड को हम मान के चलते हैं कि भैया उसका जो मोटिव था वो इसको यूज़ करने का, उसको कंज्यूम करने का या ट्रांसपोर्ट करने का, सेल करने का ही था। अब यहाँ पे एक्यूज को प्रूव करना होता है कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया, जैसे यहाँ पे आर्यन खान को प्रूव करना है कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया, वो गलती से वहाँ पे था या फिर वो यूज़ नहीं कर रहा था, ये सारे प्रूफ उसके पे है। तो यहाँ पे आप समझेंगे कि बर्डन ऑफ प्रूफ किसके पास होता है, अक्यूज के पास होता है, कि अक्यूज को प्रूव करना होता है कि देखो मैं इन चीज़ों में लिप्त नहीं था। अच्छा, दूसरी बात है कि प्रिजम्पशन ऑफ ऑफेंस के केस में अगर देखो एक्यूज को प्रिज्यूम कर लिया कि उसने इसको, इस ऑफेंस को किया है, कमिट किया हुआ है, तो अनलेस अगर उसके पास कोई भी पोजेशन नहीं मिलता, ठीक है, तो फिर हम मान सकते हैं कि ठीक है, हम एक बार को सोच सकते हैं कि प्रिजम्पशन जो है ऑफेंस का नहीं होगा। लेकिन यूजुअली देखो सबसे बड़ी बात क्या हो जाती है कि अगर कोई पर्सन ये कह रहा है कि उसके पास पोजेशन में था, ठीक है, अब वो एक, एक पार्टी में था, उसके सारे दोस्तों के पास था लेकिन उसके पास नहीं था, तो उसने कंज्यूम नहीं किया, तो वहाँ पे थोड़ी सी बात मानना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अगर किसी के पास पोजेशन है तो मियर पोजेशन भी आप इसमें कन्विक्ट किए जा सकते हैं। नॉट बिकॉज आप कंज्यूम करते हैं नहीं करते हैं, उससे चर्चा नहीं बदलती, उससे कोई कोई भी ऐसा इशू नहीं होता। फंडा सिर्फ यही है कि अगर आपके पोजेशन में कोई भी ड्रग मिल जाता है और आप उसे यूज़ नहीं भी कर रहे हैं तब भी ऑफेंस कैलकुलेट होगा।
अब एक और चर्चा की बात आ रही है कि बेल और अपील का क्या करें, मतलब बेल की अपील का क्या होना चाहिए। देखो ये कहा जाता है एनडीपीएस एक्ट में कि हाई कोर्ट जो है वो इन अपील्स को सुनेगा। एनडीपीएस एक्ट में बेल की अपील्स को हाई कोर्ट लेवल पे देखा जाएगा या फिर एनडीपीएस की अपनी कोर्ट्स होती हैं वहां पे देखा जाएगा। तो जितने भी ऑफेंस हैं वो पनिशेबल हैं और कॉग्निजेबल हैं, यानी वारंट की जरूरत नहीं पड़ती है। इनफैक्ट यहाँ पे जितने भी बेल के मैटर्स आते हैं, तो अगर आप सेक्शन 37 को देखेंगे तो ये कहा गया कि एनडीपीएस एक्ट में जितने भी ऑफेंसेस हैं वो सब नॉन बेलेबल हैं, ठीक है, पहली बात। लेकिन एक बात और आ जाती है कि अगर let us से जो भी प्रोसिक्यूशन है, प्रोसिक्यूशन डिमांड करता है कि ये पर्सन ने ठीक है कंज्यूम नहीं किया, जैसे आर्यन खान के केस में यही हो रहा है कि इस पर्सन ने कंज्यूम नहीं किया है, लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट लिंक है उस चेन का जहां पे ये ट्रेड किया जा रहा है, तो उसकी जो बेल है वो रोकी जा सकती है, मतलब बार बार बेल का डिनाइल मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात है कि पब्लिक प्रोसिक्यूटर को पहली अपॉर्चुनिटी दी जाएगी कि वो बेल के डिनाइल को रखे। जैसे आर्यन खान के केस में आप देख रहे हैं कि जो गवर्नमेंट वकील है वो बार बार, या फिर जो एनसीबी का वकील है वो बार बार यही कह रहा है कि बेल नहीं दी जानी चाहिए क्योंकि हमें एक लिंक ट्रेस करना है कि इसमें कौन कौन इन्वॉल्व है, अगर ये पर्सन को हम छोड़ देंगे तो हम वो लिंक ट्रेस नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे अगर कोर्ट भी देखो सेटिस्फाइड है कि रीजनेबल ग्राउंड्स हैं कि बेल नहीं दी जानी चाहिए तो नहीं देगा, लेकिन हाँ अगर बेल देनी है और कोर्ट को लगता है कि नहीं उस पर्सन से पूरी तहकीकात की जा चुकी है, पूरी इन्वेस्टिगेशन हो चुकी है और पर्सन जो है वो गिल्टी नहीं है, तो फिर यहाँ पे बेल दी जा सकती है, यानी वो दोबारा से ऑफेंस नहीं करेगा, बाहर जाएगा तो एविडेंसेस को विशिएट नहीं करेगा, तो बेल दी जा सकती है। लेकिन कुछ अलग अलग हाई कोर्ट्स का अलग अलग मानना है। जैसे बॉम्बे हाई कोर्ट ने हाल ही में रिया जजमेंट में भी यही कहा था कि एनडीपीएस ऑफेंसेस को नॉन बेलेबल रखिए, इररिस्पेक्टिव की कितनी क्वांटिटी मिली है ड्रग्स की। ड्रग्स मिला है ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, वो स्मॉल क्वांटिटी में था, दो ग्राम था, दो ग्राम से सौ ग्राम था या सौ ग्राम से ज़्यादा था, ठीक है, जो भी मिला है आप ये मान के चलिए कि ये जो चीज़ें हैं ये नॉन बेलेबल होनी चाहिए। अगर आप कमर्शियल क्वांटिटी में ड्रग्स नहीं भी मिला है, स्मॉल क्वांटिटी में मिला है, तो यहाँ पे जो बेल है वो मैटर ऑफ राइट नहीं है। ऐसा नहीं है कि स्मॉल क्वांटिटी है तो फिर आप ये बोलें कि अरे मेरे पास तो स्मॉल क्वांटिटी है, मेरा तो बेल मैटर ऑफ राइट है। तो याद रखिएगा एनडीपीएस एक्ट में बेल मैटर ऑफ राइट नहीं बनता किसी भी सर्कमस्टांसेस में, यानी अगर ग्रेविटी ऑफ क्राइम कम है तब भी बेल नहीं मिलेगी, ग्रेविटी ऑफ क्राइम ज़्यादा है तब तो बेल का बेल की बात बनती ही नहीं है। तो इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। और इनफैक्ट अगर आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ने भी डिसमिस किया था एक बेल के केस को, जिसमें ये कहा था कि अगर रिकवरी नहीं हुई है कॉन्ट्राबैंड की उस समय पोजेशन में से, तो फिर आप बेल ये नहीं कह सकते कि अरे मैं तो बेल, मुझे बेल दे दी जाए। तो ये इंपॉर्टेंट बात हो जाती है कि कोर्ट को अगर लगता है, प्रिज्यूम कोर्ट मान के चल रहा है कि ऐसे एविडेंसेस हैं जिसमें आपका इन्वॉल्वमेंट देखा जा सकता है, तो वहाँ बेल का डिनाइल कोर्ट करेगा ही करेगा। In fact Gujarat high Guwahati high court में भी यही हुआ था कि बेल को डिनाई कर दिया गया था तीन कंडीशंस पे, जैसे कि ये कहें कि कि सारे जो कंडीशंस है वो कंजक्टिव इन नेचर हैं। जैसे सबसे पहली बात है कि आप पहले ये देखें कि पोजेशन मिला नहीं मिला, पर्सन ने कंज्यूम किया था नहीं किया था, या उस उस एरिया में या फिर आसपास के लोगों के पास वो था। तो अगर इस तरह के आप कंडीशंस आप देखेंगे तो फिर डिनाइल किया जा सकता है। डिनाइल कैसे कि लाइकलीहुड है एक्यूज्ड का कि उसने ऑफेंस किया हुआ है, लाइकलीहुड है वो बाहर जाके फिर से ऑफेंस करेगा, तो रीजनेबल ग्राउंड्स हैं कोर्ट के पास ये बात मानने के कि उसको बेल देनी है या नहीं देनी है, ठीक है। लेकिन जो भी बात है, अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर चाहते हैं कि बेल ना मिले तो उनको एक रीजनेबल ग्राउंड्स कोर्ट को देने पड़ेंगे। जैसे बार बार आर्यन खान के केस में यही रीजनेबल ग्राउंड्स पब्लिक प्रोसिक्यूटर दे रहे हैं कि देखिए ये एक इन्फ्लुएंशियल फैमिली से बिलोंग करता है, ये बाहर जाके एविडेंसेस को विशिएट कर सकता है। दूसरी बात ये कहा जा रहा है कि ये शायद इंडिया के बाहर फ्लाई कर जाए, इसलिए हम इन्वेस्टिगेशन करना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा, तो इसलिए बेल जो है वो डिनाइल हो रही है। अब इम्यूनिटी क्या है? कोई भी एडिक्ट है, कन्विक्शन, ठीक है, कोई भी एडिक्ट है उस पर कन्विक्शन हुआ है तो वो इम्यूनिटी मांग सकता है। अब इम्यूनिटी क्या मांग सकता है? वो कहेगा कि देखो स्मॉल क्वांटिटी मैंने कंज्यूम की थी और मैं अब इस ड्रग को छोड़ना चाहता हूँ, तो मुझे आप डी एडिक्शन सेंटर में भेज दीजिए। कोर्ट इम्यूनिटी को विड्रॉ कर लेगा जब तक वो पर्सन जो है मेक श्योर करे कि वो उस ट्रीटमेंट को करेगा, ठीक है। तो कोर्ट इम्यूनिटी दे देगा उस पर्सन को, लेकिन अगर वो पर्सन बीच में ही छोड़ के भाग जाता है, अपना ट्रीटमेंट पूरा नहीं करता, तो कोर्ट इम्यूनिटी विड्रॉ कर लेगा और फौरन दोबारा से अरेस्ट के जो डायरेक्शन है वो दे देगा। दूसरी बात देखेंगे, कोर्ट इम्यूनिटी इस बात पे भी दे सकता है कि कोई पर्सन कहे कि ठीक है मैंने कंज्यूम किया, मैं आपको पूरा नेटवर्क बताऊंगा, पूरा लिंक बताऊंगा किसने किससे खरीदा, मैं आपको सारे एविडेंसेस ला के दूंगा, मैं हेल्प करूंगा यहाँ पे एनसीबी की या कोर्ट की और ज़्यादा लोगों को अरेस्ट करने में, इस केस को सॉल्व करने में। तो यहाँ पे भी अगर ट्रू डिस्क्लोजर हो जाता है या इस तरह के सर्कमस्टांसेस हो जाते हैं जहाँ पे वो person as a helping hand बन जाता है, कोर्ट के लिए विटनेस बन जाता है, तो वहाँ पे भी इम्यूनिटी मिल सकती है। अब देखो बात यही आ जाती है बार बार कि क्या एनडीपीएस एक्ट सक्सेसफुल हुआ? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है जो पूछा जा सकता है। देखो एनडीपीएस एक्ट अपने आप में कई हद तक सक्सेसफुल है, बिल्कुल है, लेकिन हाँ ऑब्वियसली जैसे मैं कह रहा हूँ कि ड्रग की डिमांड जो है उसको आप अगर सप्लाई हो रही है तो सप्लाई इसलिए हो रही है क्योंकि डिमांड है, और डिमांड को मियर आप एक लॉ से ख़त्म नहीं कर सकते। वो लॉ कितना ही स्ट्रिंजेंट हो, लोगों में डिमांड ख़त्म नहीं होगी। आइडिया बस यही है कि इस तरह के जो भी ड्रग्स के कंजप्शन के केसेस हैं, जब तक उनका रिहेबिलिटेशन नहीं होगा, उनको रिफॉर्म नहीं किया जाएगा, सोसाइटी में इंटीग्रेट नहीं किया जाएगा, तब तक इस तरह के जो ड्रग एडिक्ट्स हैं वो ड्रग की डिमांड करते रहेंगे, रिस्पेक्टिव कितना ही स्ट्रिंजेंट आप इसे लॉ बना लो, ठीक है। तो ड्रग मैनेस को आपको अगर रिजॉल्व करना है तो लॉ भी एक एसेंशियल कंपोनेंट है, लेकिन सोशल चेंज लाना भी एक बहुत बड़ा एसेंशियल कंपोनेंट है। तो कोर्ट ने भी ये व्यूज देखा है कि कई बार स्ट्रिक्टर पनिशमेंट जो हैं वो भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल नहीं रहती। आपको जब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ पे जो फोकस करना होता है वो होता है रिफॉर्मेटरी जस्टिस पे। तो कोर्ट भी कहता है कि रिफॉर्मेटरी जस्टिस जो है वो नेसेसरी है, लेकिन हाँ एनडीपीएस एक्ट भी अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अगर कोई कहता है कि नहीं इस एक्ट से कुछ नहीं हो रहा तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक्ट की अपना एक रेलेवेंस है। एक्ट वाकई इस तरह के केसेस को ट्रैक करने में, लोगों को जेल के पीछे पहुंचाने में हेल्प कर रहा है। लेकिन हाँ, जो लोग जेल के पीछे पहुंच गए हैं और वो अगर एडिक्ट हैं तो फिर साथ ही साथ उनका डी एडिक्शन करना भी नेसेसरी है। और जो सिर्फ और सिर्फ ट्रेड में इन्वॉल्व हैं तो उनके लिए तो स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट्स हैं ही हैं, क्योंकि वो सोसाइटी के अगेंस्ट भी एक क्राइम कर रहे हैं और लॉ के लॉ में भी लॉ एंड ऑर्डर का भी क्राइम वो कर ही रहे हैं। तो आशा करता हूँ क्लियर हो गया होगा टॉपिक, एनडीपीएस एक्ट किस तरह फंक्शन करता है, क्या क्या इसमें बेल के प्रोविजंस हैं, कैसे इम्यूनिटी मिलती है। मिलते हैं अगले ऐसे किसी इंटरेस्टिंग सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.